नमिश्कार सी नियूस भारत में आप सभी का स्वागत है मैं आपके साथ रजा सिंग रतन टाटा की निधन के बाद उनकी सौतेले भाई नोयल टाटा को टाटा ट्रस्ट का नया अध्धक्ष चुना गया है नोयल टाटा टाटा ग्रूप के 34 लाग करूण रुपए से जाधा की कारूबायर का नेत्रत्व करेंगे वो पहले से ही टाटा संस को सम्हाल रहे थे टाटा ग्रूप की शिर्वाज साल 1868 में जम्शेद जी टाटा ने की थी आठा टा ग्रूप में 100 से जाधा कंपनिया है और इसका मार्केट कैम 403 अरब डॉलर से जाधा का है भारतिय रुपए में ये रिकम 34 लाग करूण रुपए से जाधा की है चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्या है टाटा संस टाटा ग्रूप और टाटा ट्रस्ट सबसे पहले टाटा संस की बात करते हैं टाटा संस टाटा शेखरन टाटा संस के चेर्मैन है वहीं बात करें टाटा ग्रूप की तो टाटा के तहत आने वाली हर कंपनी को टाटा ग्रूप के नाम से पहचाना जाता है टाटा ग्रूप में 100 से जाधा कंपनिया है टाटा ग्रूप की कंपनियों में टाटा संस के लावा दूसरे शेयर दोराब जी टाटा ट्रस्ट, ये दोनों ट्रस्ट सर जमशेद जी टाटा के बेटों की याद में स्थापित किये गए हैं, वहीं सर रतन टाटा ट्रस्ट और सर दोराब जी टाटा ट्रस्ट में कुल तेरा ट्रस्टी हैं, इन में से पांच लोग दोनों ट्रस्ट के ट्रस्ट यह पाँच ट्रस्टी है पूर्वे रक्षा सच विजय सिंग टीवे समू के वेडू श्रीनिवासन रतन टाटा के सौतेले भाई नोयल टाटा व्यावसाई महली मिस्त्री वकील डेरियस खंबाटा इसके रावा सर्दोराब जी टाटा ट्वस्ट के पूर्वी सिटी इंडिय प्रमित जवेरी रतन टाटा के छोटे भाई जीमी टाटा और सर रतन टाटा ट्रस्ट के जहांगीर अस्पताल की सीओ जहांगीर एच्सी जहांगीर अनी ट्रस्टी हैं ऐसे में सवाल उठता ही कि आखिर वो टाटा ट्रस्ट कितना पावर फुल है टाटा ट्रस्ट को ताठा संस का लगभग शाग प्रतिशत्च करने के लिए नए अधक्ष का चयन करने के लिए बैठक की और नुएल टाटा को चेर्मैन चुना ये पत्पूरे समू पर महत्पूर प्रभाव डालेगा क्योंकि ट्वस्ट के पास टाटा संस में बड़ी हिस्सेदारी है इसके लावा समू के नियमों के अनुसार दो मुख्यव ट्रस्ट टाटा संस के एकतिहाई निदेश्यकों को नामांकित कर सकते हैं और सभी निदेश्यकों की नियुक्ती और हटाने का अंतिम अधिकार भी उन्हीं के पास है फिलाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश-दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहे है सीर्यूस भारत हर कबर आपके साथ आपके हाँ